अब तक हमने हजारों तरह के स्वाद लिए हैं, आज खाते हैं और कल सुबह पोटी में उसको निकाल देते हैं, लेकिन फिर भी ये जीभ ऐसा शांत हुई, तृप्त हुई, अभी भी ये जीभ मचलती रहती है, खाने के लिए मचलती रहती है। बाजार में गए, ये देखा ये खाना, वो देखा वो खाना, वो देखा वो खाना, बस खाऊं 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 खाऊं। ऐसा लगता है कि हम जीने के लिए नहीं खाते हैं, हम खाने के लिए ही जी रहे हैं। आज जो ये इतनी सारी बीमारियां फैली है, इसके पीछे मालूम है क्या कारण है? जीभ का रस, जीभ का स्वाद, ये सारी बीमारियों की जड़ है जीभ का स्वाद। क्या खाना क्या नहीं खाना, कोई इंसान को विवेक ही नहीं रहता है, बस जो मिले स्वाद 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 स्वाद। हमें इस ढाई इंच की जीभ का ध्यान रहता है, ये छह फुट की काया का ध्यान नहीं रहता है कि इसमें क्या डालना चाहिए और क्या नहीं डालना चाहिए। हमें स्वाद पर ध्यान देने की बजाय स्वास्थ्य पर ध्यान देना चाहिए। हमें वही चीज़ खानी चाहिए जो हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभकारी हो। स्वाद के चक्कर में हम स्वास्थ्य का कबड़ा कर देते हैं। बीमारियां दो जगह से आती है, या तो यहाँ से आती है या फिर यहाँ से आती है। कहाँ से आती है? या तो यहाँ से आती है या फिर यहाँ से आती है। या तो आदि खाने का ध्यान नहीं रखता है और या फिर दिमाग में सोचने का ध्यान नहीं रखता है। हर समय उलुल जुलुल सोचता रहता है, हर समय चिंता और तनाव पाले रहता है, तो बेचारा क्या होगा, दिमाग धीरे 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 कमजोर हो जाएगा, भूलने की आदत बढ़ जाएगी, याद रहेगा नहीं, कोई चीज दिमाग में चढ़ेगी नहीं, गुस्सा हावी, चिंता हावी, तनाव हावी, अवसाद हावी, और हमारा दिमाग हर समय भरा रहता है, हर समय भारी रहता है। कचरा पेटी में तो कचरा कम होता है और दिमाग में कचरा ज्यादा होता है। और दिमाग में हर समय कचरा भरा हुआ रहेगा तो क्या होगा, दिमाग धीरे धीरे कमजोरी होगा। तो इसलिए नंबर एक जीभ पर कंट्रोल और नंबर दो दिमाग पर कंट्रोल। और उसका सीधा सरल मंत्र है लोड मत लो। उसका क्या मंत्र है? लोड मत लो, एल एम एल, लोड मत लो। ना तो पेट पर लोड लो और ना दिमाग पर लोड लो। लोड फ्री जीवन जियो। इंसान जीवन पर तीन ही काम करता है, नंबर एक माथा फोड़ी, नंबर दो हाथा जोड़ी और नंबर तीन भागा दौड़ी। ये तीन काम जीवन भर उसके चलते रहते हैं। नंबर एक माथा फोड़ी, नंबर दो हाथा जोड़ी और नंबर तीन भागा दौड़ी। ये तीन चीजें हर समय चलती रहती है और इसी समय इसी कारण परेशानियां जीवन में आती रहती है।
तो नंबर एक, पेट का कुआं, ये कभी नहीं भरता है। और दूसरा है शमशान का कुआं, ये भी कभी नहीं भरता है। कितनी चिताएं जलाओ, कितनी ही चिताएं जलाओ, लेकिन शमशान कभी भरता है? नहीं भरता है। और तीसरा है समुद्र का कुआं, ये भी कभी नहीं भरता है। कितनी ही नदियां आए, हजारों नदियां समुद्र में आकर के मिल जाती है, लेकिन समुद्र कभी भरता है? समुद्र कभी नहीं भरता है। और चौथा है मोक्ष का कुआं। मोक्ष में भी अब तक कितनी ही आत्माएं चली गई है, लेकिन मोक्ष का कुआं भी नहीं भरा है। और पांचवा और अंतिम कुआं है वो हमारे भीतर की इच्छाओं का कुआं। ये इच्छाओं का कुआं भी कभी नहीं भरता है। पैदा होने के बाद इच्छाएं शुरू होती है और अंतिम सांस तक इच्छाएं चलती रहती है, और इच्छाओं को पूरा करने के पीछे हम भागते रहते हैं, भागते रहते हैं, भागते रहते हैं। ये शरीर खत्म हो जाता है, लेकिन इच्छाएं खत्म नहीं होती है। तो हमारी एक बीमारी है आई और दूसरी बीमारी है वांट। पहली बीमारी है आई, मैं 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 मैं, हर समय हमारा मैं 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 चलता रहता है। कोई ज़्यादा मैं मैं करता है ना तो हमें पता चल जाता है ये पिछले जन्म में बकरा रहा है। तो मैं मैं करने की आदत ये साथ में ही लेकर के आया है। हर समय मैं मैं, मैंने किया, मैंने किया, मैं करता हूँ, मैंने किया, ये मैंने किया तो ऐसा हुआ, नहीं तो उसको लगता है कि मैं हूं तो ये धरती है, अगर मैं चला गया तो ये धरती खत्म हो जाएगी। घर में मैं मैं मैं, व्यापार में मैं मैं मैं, दुकान में मैं मैं मैं, जहां भी जाएगा मैं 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 मैं, हर समय मैं मैं चलता रहता है। तो ये पहली बीमारी है मैं, अहंकार की बीमारी। और दूसरी है वांट, चाहिए। कौन सी बीमारी है? चाहिए। ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, वो भी चाहिए, वो भी चाहिए, वो भी चाहिए, दिन भर चाहिए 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 चलता रहता है। जब हम बचपन में थे तो हमें क्या चाहिए? खिलौने। <laughs> बच्चे ने सही कहा, जब हम बचपन में होते हैं तो हमें खिलौने चाहिए, और जब हम थोड़े बड़े हो जाते हैं तो क्या चाहिए? मित्र चाहिए। और जब हम थोड़े और बड़े हो जाते हैं तो अच्छे मार्क्स चाहिए, थोड़े और बड़े बड़े हो जाते हैं तो अच्छा जॉब चाहिए, अच्छा बिजनेस चाहिए, थोड़े और बड़े हो जाते हैं तो अच्छा पैसा चाहिए, और थोड़े बड़े हो जाते हैं तो अच्छी लुगाई चाहिए, थोड़े और बड़े हो जाते हैं तो अच्छी संतान चाहिए, थोड़े और बड़े हो जाते हैं तो संतान के लिए अच्छी स्कूल चाहिए, थोड़े और बड़े हो जाते हैं तो मकान चाहिए, थोड़े और बड़े हो जाते हैं तो गा-, गा-, गाड़ी चाहिए, थोड़े और बड़े हो जाते हैं तो नाम चाहिए, कभी पोता चाहिए, कभी पोती चाहिए, कभी ये चाहिए, कभी वो चाहिए। अंतिम सांस तक ये चाहिए की बीमारी चलती ही रहती है। ये शरीर खत्म हो जाता है लेकिन ये चाहिए की बीमारी खत्म नहीं होती है। तो हमारे दुख का कारण ये दो ही चीज़ें हैं, नंबर एक आई और नंबर दो वांट, मैं यानी अहंकार, और दूसरा है मेरा, चाहिए, ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा, चाहिए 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 चाहिए। ये दो बीमारी हमें जीवन भर परेशान करती रहती है। तो नंबर एक, अपने आप को इच्छाओं का गुलाम मत बनाइए। मैं ये नहीं कहता कि हमें इच्छाओं को पूरा नहीं करना चाहिए, इच्छाओं को पूरा करना चाहिए, लेकिन इच्छाएं हमारे कंट्रोल में रहनी चाहिए, हम इच्छाओं के कंट्रोल में न हो जाए, इस बात का सदा ध्यान रखना चाहिए। देखिए थोड़ा सा फर्क है, एक सेठ के साथ भी पांच लोग चलते हैं, एक सेठ के साथ भी पांच लोग चलते हैं और चोर के साथ भी पांच लोग चलते हैं। आपने देखा होगा सेठ के साथ भी पांच लोग चलते हैं, वो हर समय yes sir, yes sir, yes sir, yes sir करते हैं। और चोर के साथ भी पांच पुलिस वाले चलते हैं, चोर के साथ भी पांच पुलिस वाले चलते हैं। बताइए दोनों में फर्क क्या है? दोनों में फर्क क्या है? सेठ के साथ जो पांच लोग चलते हैं वो पांच लोग सेठ के अंडर में हैं, वो पांच लोग सेठ के कंट्रोल में हैं। और चोर के साथ जो पांच लोग चलते हैं तो चोर उन पांचों के कंट्रोल में है, पुलिस वालों के कंट्रोल में है। तो हमारी जो पांच इंद्रियां हैं ना, हमारी जो ये पांच इंद्रियां हैं, ये पांच इंद्रियां हमारे कंट्रोल में हैं या फिर हम इन पांच इंद्रियों के कंट्रोल में हैं? अगर ये पांच इंद्रियां हमारे कंट्रोल में है तो समझ लेना आप सेठ है, और अगर आप इन पांच इंद्रियों के कंट्रोल में है तो समझ लेना आप क्या है। तो हमें इन इंद्रियों के कंट्रोल में नहीं होना है, इन इंद्रियों को अपने कंट्रोल में रखना है।